हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम तक में। दोस्तों, जैसा कि कल के वीडियो में हमने कंप्यूटर के क्वेश्चन नंबर 16 तक कर चुके थे, तो आज के वीडियो में क्वेश्चन नंबर 17 से स्टार्ट करेंगे। तो साथ ही साथ आप इन सभी क्वेश्चन का जो है राइट आंसर कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। तो डेली आपको जो है सात बजे एक वीडियो मिलेगी अब। तो यहाँ पर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए जो है क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सत्रह है, कंप्यूटर के लिए ग्राफिकल इमेज और पिक्चर निम्न में से कौन डाल सकता है? तो कंप्यूटर में जो है इमेज को कौन इंसर्ट कर सकता है, प्लाटर, स्कैनर या फिर माउस या फिर प्रिंटर। तो यहाँ पर जो है इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, स्कैनर में। स्कैनर की सहायता से जो है ग्राफिकल इमेज और पिक्चर को यहाँ पर इंसर्ट किया जा सकता है कंप्यूटर में। प्लाटर क्या है? प्लाटर एक आउटपुट डिवाइस है जो पेज को प्रिंट, बड़े से पेज को जो है प्रिंट करता है। जैसे पोस्टर देखे होंगे, रोड पे जो पोस्टर लगा होता है वो प्लाटर की मदद से जो है प्रिंट हुआ होता है। स्कैनर इनपुट डिवाइस है और इसी की मदद से जो है ग्राफिकल इमेज और पिक्चर इमेज को इंसर्ट किया जाता है। माउस इनपुट डिवाइस है, प्रिंटर क्या है, आउटपुट डिवाइस है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B. Option number B जो है इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर अट्ठारह है। चलिए कमेंट में जो है जल्दी जल्दी इसका आंसर दीजिए। यहाँ पर क्वेश्चन है, सेकेंडरी स्टोरेज से डेटा के लिए रिक्वेस्ट मिलने के बाद वास्तविक डेटा ट्रांसफ़र के लिए लगने वाले समय को क्या कहते हैं? तो सेकेंडरी स्टोरेज से, जैसे माउस के कंप्यूटर में जो है सेकेंडरी स्टोरेज यानी कि अदर जो स्टोरेज होता है, जैसे पेन ड्राइव, पेन ड्राइव के माध्यम से जो है आप डाटा को कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करते हैं, तो जो समय लगता है ट्रांसफ़र करने में डाटा को, वो उसे क्या कहते हैं? डिस्क ट्रांसफ़र टाइम या फिर मूवमेंट टाइम या फिर एक्सेस टाइम या फिर डाटा इनपुट टाइम। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर है डिस्क ट्रांसफ़र टाइम इससे कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका करेक्ट आंसर है।
अगला क्वेश्चन है, यदि आप विंडोज़ सेवन को विंडोज़ टेन में बदल दें तो आप वास्तव में क्या कर रहे हैं? अप स्टार्ट या अपग्रेड या फिर अपडेट या फिर पैच। तो इसे क्या कहते हैं आपको बताना है। काफ़ी सरल क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर है वो है अपग्रेड कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? अपग्रेड कर रहे हैं, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। अगर हम डाट अपने विंडोज़ सेवन को जो है अपडेट करते हैं तो जैसे कि आप किसी ऐप को अपडेट करते हैं तो नए वर्जन में चला जाता है। तो इसे यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अब देखते हैं यहाँ पर question number twenty. Question number twenty है, ms word में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? जो फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन किया जाता है ms word में, उसको ओपन करने के लिए किस शॉर्टकट की कुंजी का उपयोग किया जाता है आपको बताना है। तो यहाँ पर जो शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल किया जाता है वो किया जाता है control plus shift plus F. Control plus shift plus F की मदद से फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन किया जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, पावर पॉइंट 2016 में स्लाइड मास्टर को किस मेन्यू में देखा जा सकता है? इंसर्ट मेन्यू या फिर फाइल मेन्यू या फिर व्यू मेन्यू या फिर होम मेन्यू। तो स्लाइड मास्टर का जो ऑप्शन होता है किस मेन्यू में मिलता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसका ऑप्शन जो है व्यू मेन्यू में मिलता है, यानी कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस, ms excel में सेलिंग फार्मूला अगर आप लगाते हैं तो यहाँ पर इसका मान आपको बताना है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ये भी है। तो सेलिंग फार्मूला के लिए हमने जो है वीडियो बना रखा है, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। तो सेलिंग में मैंने बता रखा है कि आप जो है यहाँ पर जो है वह नंबर ज्ञात करिए जो कि 80 से जो है कम हो और 6 से डिवाइड हो। मान मतलब 80 के नज़दीक वह कौन सी संख्या है जो कि 6 से डिवाइड होनी चाहिए। तो यहाँ पर छः को डिवाइड करेंगे अठहत्तर से तो ये डिवाइड हो जाएगा और अस्सी के नज़दीक है। सेल वाले फार्मूला में जो है आप इसको लगा सकते हैं, यानी कि मिनिमम संख्या कौन सी है जो कि अस्सी के नज़दीक है और इस संख्या से डिवाइड है। तो यहाँ पर अठहत्तर है, तेरह छ तेरह गुणे छः करेंगे अठहत्तर आ जाएगा और ये डिवाइड है और अस्सी के नज़दीक है। अगर यहाँ पर फ्लोर होता, फ्लोर फार्मूला पूछा जाता तो वहाँ पर जो है अस्सी से बड़ी संख्या कौन सी है जो कि छः से डिवाइड होती, तो यहाँ पर उसको मान आप ज्ञात कर सकते थे। और यहाँ पर जो है आप इस तरह इसको याद कर सकते हैं। सेल सेल जो होता है ये सेल सेल फैन जो होता है वो नीचे होता है और फ्लोर मतलब छत, फ्लोर मतलब छत, यानी कि ज़्यादा होता है ऊपर होता है, यानी कि बड़ी संख्या और सेलिंग में छोटी संख्या। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस है। यह एक्सेल में एक फंक्शन कैटेगरी नहीं है। कौन सा जो है एक्सेल में फंक्शन कैटेगरी नहीं है? Logical function, data series, financial text. तो यहाँ पर जो है लॉजिकल फंक्शन है, फाइनेंशियल फंक्शन है, टेक्स्ट फंक्शन है, लेकिन डाटा सीरीज जो है ये फंक्शन नहीं होता है। और यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस, MS EXCEL 2016 में संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पर सच है? पहला है कथन केवल एक डिफ़ॉल्ट वर्कशीट खोला जा सकता है। दूसरा है डिफ़ॉल्ट सेल फॉर्मेट जनरल है। तो यहाँ पर कौन सा राइट आंसर होगा आप कमेंट कर सकते हैं। तो MS EXCEL जब आप 2016 को ओपन करते हैं तो डिफ़ॉल्ट के रूप में बुक वन जो है वर्कशीट खुल जाती है। बुक वन नाम से वर्कशीट क्या हो जाती है, ओपन हो जाती है। तो डिफ़ॉल्ट के रूप में यही ओपन होती है और डिफ़ॉल्ट सेल फॉर्मेट जनरल होता है, यानी सेल में जो है कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं होता है, कोई भी सेल में कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं होता है। तो ये भी सही है और ये भी सही है। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड।
अगला क्वेश्चन देखिए, एक एक्सेल वर्कशीट का एक अंश नीचे दिया गया है, तो यहाँ पर सेल ई वन में निम्न FORMULA दिया गया है। तो यहाँ पर सेल ई वन से प्राप्त FORMULA को सेल एफ वन में कॉपी किया गया है, तो सेल एफ वन में प्रदर्शित मान क्या होगा? ये जो FORMULA दिया गया है इसका मान आपको ज्ञात करना है। सी वन में आपको बी वन को माइनस करना है, तो, तो सी वन में बी वन को माइनस कर देंगे, दस में सात को घटा देंगे, तो यहाँ पर तीन जो है इसका राइट आंसर आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, लाइन के आरंभ में जाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? लाइन के आरंभ में जाने के लिए किस कुंजी का उपयोग करते हैं? काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। तो यहाँ पर होम कुंजी का उपयोग किया जाता है। लाइन के आरंभ में जाने के लिए होम कुंजी का उपयोग किया जाता है। अगर पैराग्राफ, जैसे ये पूरा पैराग्राफ है यहाँ से यहाँ तक, यानी कि छब्बीस दो के आगे जाना है तो कंट्रोल प्लस होम का उपयोग किया जाता है। और लाइन के आरंभ में जाने के लिए सिर्फ होम बटन को प्रेस किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, MS EXCEL 2016 में निम्नलिखित में से कौन सा डेट एंड टाइम फंक्शन तिथि समय के अनुसार फॉर्मेट किए गए समसामयिक डेट और समय को लौटा देता है? तो यानी कि किस फंक्शन का उपयोग करके डेट एंड टाइम, इसके अलावा जो है मंथ को यहाँ पर इंटर कर सकते हैं। तो किस फंक्शन का उपयोग किया जाता है? यहाँ पर जो है नाउ फंक्शन का उपयोग करके डेट और टाइम और यहाँ पर मंथ सबको यहाँ पर ज्ञात कर सकते हैं। उस समय डेट क्या है और उस समय टाइम क्या हो रहा है, सब कुछ जो है नाउ फंक्शन की मदद से जो है ज्ञात किया जाता है। बाइनरी सिस्टम एक नंबर सिस्टम है जिसका आधार क्या होता है? काफ़ी सरल क्वेश्चन है। तो इसका आधार क्या होता है? दो होता है, बेस दो होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एम एस ऑफिस का हिस्सा है? तो एम एस ऑफिस का हिस्सा कौन सा है? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, यानी कि सभी हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट है।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तीस जो है आपके लिए यहाँ पर मैं तीस क्वेश्चन को दे रहा हूँ। यहाँ पर आपको जो है इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में करना है। तो आगे के क्वेश्चन जो है इसका राइट आंसर कल आपको जो है बता दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप इसका राइट आंसर कमेंट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video.